पॉलिनॉमियल्स के बारे में पॉलिनॉमियल्स आर कंटीनियूस फॉंक्शन इस प्रॉपर्टी का भी बड़ा इस्तेवाल होता है आज वह स्वचल्व करने में के बॉलिनॉमियल्स यू है वह वो अंटीनियस फॉंक्शन इसके कंटीनियस फॉंक्शन का मतला फिलाल आपकेवल इतना सम्हें कि o कि द ग्राफ औफ भाफ पॉलिनॉमियल्स graph of the polynomial functions are graph of the polynomial functions add no breaks जैने कि हम बिना पैन उठाए एक ग्राफ के एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक बिना पैन उठाए हम बना सकते हैं कहीं कोई discontinuity नहीं होती है तो ठीक है तो कुछ continuous functions की कुछ properties होती है जिसको हम लोग polynomial being continuous use कर सकते हैं तो दो ज्यादा ज्यादा तो आप 12 में पढ़ोगे जब आप functions की detail में पढ़ोगे लेकिन दो प्रॉपर्टीज खास प्रॉपर्टीज हम लोग यहां पर यूज करेंगे पहली प्रॉपर्टी यह है कि बिट्वीन तू रूट्स और अभी पॉलिनोम्य बट्वीन तू रूट्स अभी ती बात करते हैं तेक हैं बट्वीन तू रूट्स अपर बात करें दोट्स फॉक्टन पक्टों क्रॉपर्टीज हम साएं ढुट्स फॉफर्ट बट्स वॉट्स व्सक्त वडीज दॉप्स वड्स पॉपर्ट Being आगिए कले दॉटर्टीज कान तॉट्स its derivative okay energy if alpha and beta are roots of effects थिके न, बसी भूला आँ ग्राफिकली देखना है, अगर अगर आपके, या आपका X-axis है और अपने, ठीक, अमान लो, यह आपकाRIS घ्राफ है, यह आपका रूटा अलपा और यह आपका रूटा रूटा और यह आपका जी गूल्टा है, यह आपकी X-axis है, ठीक, Арगा? तो, if alpha and beta of the root of fx equal to 0, then k will be the root of f dash x equal to 0. f dash x का मतबब वो derivative of fx and k lies between alpha and beta, यहां पर आपकर यह क्ये है यहां पर यह इस वाले point पर यहां पर आपकर इस वाले point पर आपकर जो तो derivative होगा वो 0 होगा, यानि की k point है, that is f dash k आपकर 0 होगा, k उसका root हो और dash x का root होगा, ठीक है न, एक यह property बहुत काम आती है, इस ही को हम लोग rules theorem बोलेंगे, आभी जाते हैं, 12 में रिटेल पर होगी रोल स्यों के बारे में, यहां पर इतना हकाश नहीं है, दूसरी property, जज स्यों के जिए उन्फ्यू ठीजिखने कर्फों के विए ट कि लिए उन्फेट थे, and f of a into f of b आपका negative f of a और f of b आपको negative then इसका क्या मतलब हुआ then f x equal to 0 has at least one real root one real root or odd number of real roots between a and b फीक है ना f x equal to 0 is an equation और यहां पर हम ब्रैकेट में बात कर देते हैं f x is continuous continuous की बाती कर रहे हैं लोग continuous होना बहुत ज़ूरी है function इस property के लिए देखो यह property क्या कहती है आप suppose करो यह इस पर दो पॉइंट माले एक पॉइंट माले लेते हैं एक पॉइंट माले लेते हैं बी ठीक है ना और a पे जब आप a put कर रहे हो function पर तो आपको fa मिल रहा है मालो वो positive है मतलब x-axis के उपर होगा fa और उसी वाले function में जब आप b put करते हो function पर तो आपको fb मिल रहा है fb मालो negative है मतलब दोनु का product अगर negative है तो यहने की दोनु opposite sign के है एक positive एक negative तो अगर आपको यहां से यहां पहुंचना हो तो आपको x-axis को एक बार कम से कम क्रॉस करना ही पड़ेगा यह आपको कम से कम एक रूट तो मिलेगा ही मिलेगा ठीक है ना इस point को मैं अगर a बोल दूँ इस point को अगर मैं b बोल दूँ ठीक है न यह नहीं to reach b from a the function need to cross x-axis at least once एक बार तो x-axis को क्रॉस करना ही पड़े लाए अच्छा क्या ज्यादा भी बार भी कर सकता है सेकेंड एक केस ओल ने लेते यहनिकि at least one तो कम से कम एक रूट तो ही है क्या ऐसा भी तो हो सकता है कि क्या एक से ज्यादा बार क्रॉस कर सकता है देखें तो सेल एक सेखसेज यह पक्या प्वेट एल यह आपका प्वेटी हम मान के चखर रहे है कि एपे पॉजिटिव आ रहा है एक कॉमा एप एप और वी प्याद लों निलिटिव आ है आप चाहो तो उल्टा भी कर सकते हो हैं बी पर आपको नेगेटिव वैलू मिल रही है इस बी आपको एसे बी पर पहुंचना है ठीक है न आप एसे बी पर पहुंच रहे हो तो क्या हुआ कि आपने एक बार आपने क्रॉस किया अप फिर आप वापस चले गया फिर आपको बी पर पहुंचने के लिए दुबारा क्रॉस करना पड़े हैं तो कितने रूट आए हैं तीन रूट एलफा बीटा यह देखो तीन रूट आए हैं आपके ठीक है न यानिकी और दी फॉंक्शन हैस तू क्रॉस एक्स एक्सेस थ्राइस है ना या दे वो तीन बार करना पड़ा और दी फॉंक्शन जो ग्राफ आपका है विल कट एक्स एक्सेस थी ताइम्स टू रीच वी और अगर आप ऐसे बढ़ाते चले जाओगे तो आप देखोगी कि और नंबर आप टाइम्स अगर दीन के और जादा बार काटेगा दीन के पाइसे चार बार नहीं काट सकता पर पांच बार काटेगा यानि और नंबर आफ टाइम्स कट करें यहां पर एक सवाल ही हो सकता मन में यह सिचुएशन को मैं क्या बोलूंगा इसा भी तो हो सकता है आप तो होगे बढ़िया ऐसा है ठीक है यह आप यहीं रखो कि ए कॉमा एफ एफ ए भी आप यहां रख रहा है तो बी कॉमा एक यह बी इंपूट था एक बी आउट्पूट था नेगेटिट था तो नीचे ले दिए आउट्पूट नेगेटिए ऐसा भी तो हो सकता है कि यहां से यह आया इधर से आया ऐसे करके वापस गया और टच करके फिर वापस से लाईया बीट यह अलफा है और यह बीटा है कितने रूट्स हो गए दो रूट्स यह बीटा रूट्स है रही है यह अलफा बीटा एंड बीटा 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 इस अडीट रूट्स यहां भी तीन बार काउंट हो गए है यह फिर पांच बार काउंट होगा चार बार काउंट नहीं हो सकता है यह बीटा दो बार काउंट होगया एलफा एक बीटा तुप लिए की Pump कि इसी तरह से एड कि या अगर दो आगर सब्सक्गा डूर्वें ट्रिया था मैंने इस states क्लिट लिए था क there and एफ और एफ बीका साइन मेंने निगेटिव दिया था आप में एफ और एफ बीका साइन वास्टिव रहता हूं कि इस एफ एफ बी आपका पॉजिटिव है तो इसका मतलब हुआ देन एफ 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 बी रफ सें साइब यह वाली सिटुएशन आपकिलों ठीक है ना इस साइब एक्स एक्स एफ वाली सिटुएशन आपकिलों ठीक है ना कि आपका जो यह एक्स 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 बना लेते हैं यह आपका A है यह आपका B है मानते हैं दोनों में आप दोनों में पॉजिटिव मान लेते हैं चलिए आप चाहों तो दोनों में नेगेटिव भी ले सकते हैं इसलिए यह उपर ही आएगा और जो बी वाला है इसलिए यह उपर ही रहेगा एक्स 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 के उपर रहेंगे तोनों में अब यहां से A से B में पहुंचने के लिए से कार में भीव रहें र carnी क जग्डिन लेड़ विलों में लेगाग से लेड़ ओला रहें पली sedang पल्ण। कार डेंग्डिना समया पुर्ण्या में पलीवान डेंग्डिनेट टू इंडद पौन हैं ≦ो आजएजेश्श् इसका मतलब यह क्या हो गया नो रियल रूट लेकिन अगर वो एकसेस को क्रोस कर गया तो उसे दो बार क्रोस करना पड़ेगा एकसेस को ठीक है ना मालों अगर मैं यह वाला केस कंसिडर कर रहूं और अगर एवाले पॉइंट पर भी पॉजिटिव है वो और बी वाले पॉइंट पर भी वो पॉजिटिव है तो अगर वो एक से इसको क्रॉस करे तो उसको वापस एक बी पहुंचने के लिए दुबारा क्रॉस करना पड़ेगा यानि कि दो रूट्स होंगे और टच करके निकल आया तो भी दो रूट्स होंगे क्योंकि वो रिपीटेट होगा ना नो रियल रूट्स इस केस में जो मैंने सेकेंड केस बनाया है सेकेंड वाला केस देखो पूरा इसको लिख दूँ तो रीच बी फ्रॉम ए दग्राफ मस्ट रॉस एक्स एक्स एवन नम्बर अफ ताइम्स अगर दो से जादा बार करेगा तीन बार नहीं कर सकता है तो अपसा आना पड़ेगा उसको चार बार करेगा इवन नम्बर अफ ताइम्स हां टंच करने वाली बात विल्लब हो जाती है तच करने में रूट की मल्टिप्लिसिटी जादा हो जाती है इवन नम्बर अफ टाइम्स या इसका मतलब यह हुआ अगर मैं इसको समराइज कर दूं कि इन दिस केस अफ एक्स एक्वल दूरोवेह। either no roots or we will have even number of real roots even number of real roots यह है देखिए ठीक है न तो एक चीज तो यह हो गई अच्छा अगर इसको मैं अलग वर्ड में लिखूँ इस एफ एक्स चेंज़ेस साइन अगर एक्स चेंज़ेस साइन साइन चेंज करता है तो इसका मतलब क्या होगा इस स्क्राइस रियल्यूट's के में ञूल्ट हिए न तो ओर नम्डर फ्रयोड्यूट's प्रोर्ट प्री?!" घ्डूतwire थूसरा प्वे ज्यूतश्ज फ्वेयूटиш वह दास्ट नॉर्ट इंजास्टिं ये जब बिए बास्टिंट अ कर द सकर दोल समय कर दूलिख कि दिए गया नॉ यह चीज हम पहले को भी डिसकस कर चुक है हम लोग ठीक है न अब यहाँ पर ठीक है यह में रिखा जिखता है एक हम लेंगे concept of repeated repeated roots बार बार यह आ रहा है वोड इसको मैं फोड़ा साहिक elaborate कर देखता हूँ repeated root का क्या मतलब यह मतलब हुआ है यह मतलब हुआ है इफ एक्सिक्वल टू एल्फा इस रूट आफ पी एक्स इक्वल टू जीरो रिपीटेड एंट ताइम्स र ताइम्स रूटे थे एंट रूटेड रूटे थे एंट रूटेड ताइम्स तो हम क्या बोलेंगे we say that the root is of multiplicity r we say that alpha is a root of multiplicity r खेक्या ना तौम इसको ऐसा लिखेंगे लिए px को therefore जो px है वो ऐसा लिखा जा सकता है x minus r जो फेक्टर होगा नहीं ये क्या है x minus alpha जो फेक्टर होगा हर root एक फेक्टर देता है तो x minus alpha जो फेक्टर होगा वो r बार repeat होगा और बाकी यहाँ पर कुछ और भी फैक्टर्स होंगे जिनके बारे में मुझे बात करें कि जबरत नहीं है ठीक है ना तो ऐसा यह मतलब होता है इसका कोई भी रीट अगर रूट अगर रिपीट हो रहा हो ठीक है ना अगर मैं यह बोलूँ इफ if x equal to 1, x equal to 2, are roots of a cubic polynomial are roots of a cubic polynomial, where x equal to 1 as multiplicity 2 then, जो cubic expression बनेगा आपका, वो ऐसा बनेगा, x minus 1 एक बार, x minus 1 एक बार और क्योंकि इसके multiplicity 2 है और दूसरा factor बनेगा दूसरे root, यह आपका cubic polynomial बनेगा, बाहर के से multiply कर देते हैं यह आपका दूसरे root का यह concept हो गया, अच्छा यहां पर एक property यह है important note कि आपका, बाहर को remember repeated say E x equal to 0 has a root alpha repeated Marlow 3 times then x equal to alpha is a root of obviously p x equal to 0 का तो है ही है तो x equal to alpha is a root of p dash x equal to 0 का भी होगा और x equal to alpha is a root of p double dash x equal to 0 का भी root होगा ठीक है ना लेकिन उसके बाद के derivative नहीं होगा तो उसको generalize हम कर सकते हैं if p x equal to 0 0 as a root alpha repeated r times then x equal to alpha obviously ये common root हो जागा इन सबका root of obviously p x का तो root हो ही है p d x x का भी होगा और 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 ये प्रोसेस कल चलता चला जाएगा कहां तक p r x r x r r-1 derivative r-1 derivative r-1 p r-1 x x r-1 derivative of p x r-1 r-6 x y root t i by one after each differentiation we can avoid property chicken कि देखो अब यह जो मैंने कुल्जोग कराया इन पर मैं आपको कुछ कुछ करा देता हूं ठीक है इसमें मैंने तो पहले चीज़ यह है कि प्रूब डैट घुट कि ज्य़के कर norms अबाओ ठेखो लंगा इसे य, प्रूब सब्सक्राइब तो डिफ्रेंट रूट इन दिस इंटर इसके जुड़ाए दो रूट्स नहीं हो सकते जुड़ा से जुड़ाए ठीक है ना सब्सक्राणा बदिए cuales हैं नां आगी मुड़ाए ऐसके जुड़ाए हो रूब दुड़ाए है लूवरा स्टारो इन दो सक जुड़ाए रूटाए है जुड़ाएं आट दूड़ाए है कि अलिक है मी है glossाटवस प्रोटS टा触 देखा ऐन दो आटक पास में हैं ह correl समय है ठीक है देखो कैसे होगा अब मालो इसको एक्स मानके चलते हैं एक्स इक्वल टू एक्स क्यों माइनस थ्री एक्स प्लस सी इसको मैं डिफ्रेंशेट कर दूंगा तो यह हो गया थ्री की एक्सस्क्वार माइनस 3 और रूटस ओफ्रेंशेट सी निकालना तो यह आ रहे हैं एक्सक्वार माइनस 1 और एक्स इक्वल टू 1 एड माइनस 1 ठीक है ना डंस सी दुम टूब इसका मतलब क्या हुआ F-X का एक रूट माइनस वन है एक रूट वन यह दिरी याद एक ना यह F-X के हैं ठीक है ना F-X के तो इसका मतलब यह हुआ जो F-X हुगा है ना क्या था प्रोपर्टी क्या था बीटी टूरूट्स आव एफ एक्स तो आपका जो F-X होगा वो ऐसा होना चाहिए फूच आपका जो F-X होगा वो कुछ ऐसा होना चाहिए तक यह आपका F-X होगा क्योंकि between two roots of fx there exist at least one roots of its derivative इसका मतलब है कि minus one के अगल बगल दो roots होंगे और one के अगल बगल दो roots होंगे ठीक है ना तो इसका मतलब यह हुआ कि माइनस वन और one के बीच में केवल एक ही root हो सकता है यह वाली property लगा दिए बिट्वीन two roots of fx equal to zero there exist आपसे लेस्ट आपसे लेर्फोर अली जून रून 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 एक ही रूट हो सकता है इसके बीच में एक ही रूट हो सकता है इसके बीच में ठीक है ना हुआ हुआ है इसके बीच में एक ही रूट हो सबना है ते ओए कोशेन है बहुत बढ़िया कोशेन है लेट fx इक्वल टो x q फ्लस 3x स्क्वार फ्लस 6x फ्लस 9 की साथ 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 देन रूट्स ओ रूट्स ओ एक एक्षक्षण दे रहा है वन अपॉन जेड ऐ्ट मैनस f1 plus 2 upon Z minus F2 plus 3 upon Z minus F3 equal to 0 as option there are no real roots दूसरा option है one real root किसरा है two real roots और चौथा बोल रहा है more than two real roots यह है देखे बुष अब देखो अब यह थोड़ा साइस में calculus का इस्तिमाल जो बड़ा है आपके पास जो Fx है वो है xQ plus 3x square plus 6x plus 9sinx और जब आप इसको differentiate कर दोगे तो यह हो जाएगा 3x square plus 6x plus 6 plus 9 cos x गवके थे आपके अपके अइस कर दो जाएगा board X square plus 2X plus 2 plus 9 causes तो ऐसा को बन जाएगा ये 3 स्कार साल बिक सकते है नम लो X square plus 2X plus 1 plus 1 plus 9 6 3X plus 1 जाएगा बिक सकते हैं plus 3 plus 9 6 yeah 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 अब हमें काम करते हैं हमारी परस क्या क्या है एफ फ़फ वन भी अब इसका स्टिमाल कर लिए एफ फ वन आपको इसको हम लोग ए मान लेते हैं आपको यह एक्वेशन ऐसा कुछ बन जाएगा therefore जो equation चाहिए 1 upon z minus a plus 2 upon z minus b plus 3 upon z minus c equal to 0 इसको जवाब rearrange करेंगे ऐसे तो यह z minus b z minus c plus twice of z minus a z minus c plus twice of z minus a or z minus b ऐसा कुछ बन गया है इक्वल टू जे ऐसा बन गया है अब मैं क्या करूंगा इसको एक नया function बना देता हूं जी जेड़ बांद लेता हूं अब यहां से बेंगे question अब लनेगा जेड माइनस c जेड माइनस b जेड माइनस b और जेड माइनस c अब यहां पर देखो मुझे ठीक है 1 पर x 1 अब आप 1 अब मेरे जो तीनू पॉइंट्स दिये ना एक्स इक्स इक्वल टू वन टू थ्री तो मैं यह बोल सकता हूं कि जो आपका जो एफ डैस आप डैस वन है वो पॉजिटिव है यहां देख लो वन एक्स है ना तीनी वैलूस पर चक करना है मुझे चाहिए एक्स इक्स इक्वल टू-वान उ त्षू और टू और थ्री पर चक करना है और यहां से आप देखोगे कि जो एफ वन है एफ डैस वन है वह सबसे चोटा होगा प्स पूजिटिव है एफ के इस अक एफडू आसदिव का इफ यह सबसे चोटा होगा उसके बाद F2 आएगा यह है F1 फिर F2 फिर F3 ऐसे कुछ होगा यानिकि आपका A सबसे छोटा है बहुत सारी चीजों को मिला के कोशन बना हुए है अब मैं इसका देखो सी अब मेरा काम हो जाएगा अब जो मैंने प्रॉपर्टी बताईए आपको अब क्या करते हैं नंबर लाइन खीचते है इस पर आपका सबसे छोटा A है फिर B है फिर C है अब जी जैट की वैलू निकाल जी जैड हां देखो मैं जी ए सबसे पहले आप यह बताओ जी ए क्या होगा जी ए पर जो वैलू वह क्या होगी देखो यह वाला एक पुट कर यह दो जीरो हो गया A-B पॉजिटिव ए माइनस ए माइनस बी नेगेटिव है ना जट के जगब यह जीरो हो जाएगा A-1 तो यह आपका यह बचेगा A-B और A-C दोनों negative मतलब कि आपको positive value मिल जाएगी A पर आप positive हो यहाँ पर होगा A पर आप यहाँ पर हो ठीक है ना फिर आपने जी बी निकाला B पर यह 0 हो जाएगा यह वाला 0 हो जाएगा यह वाला बचेगा twice of B-A और B-C यह negative हो जाएगा भाई तो B पर आप negative पर हो और जब आप C निप पुट करोगे तो C पर यह पहला वाला और दुसरा वाला तो 3 C माइनस A C माइनस B यह भी आपका positive हो जाएगा तो C पर भी आप positive हो यह निए आप continuous है क्यूबिक कोई में में continuous है तो आपका जो ग्राफ निकल के आएगा वो ऐसा कुछ बनेगा positive से पहले वो negative जाएगा negative से फिर वापस हो positive जाएगा ऐसे कम से कम कि आना क्वारिटी के क्यूबिक नहीं है क्वारिटी के सोड़ी यह वाली हम बात कर रहे है कि कि इसकी और इसनल फंक्शन क्या था वो अलग चीज़े यानिकि जी जेड है यह जी जेड का ग्राफ बनाए मैंने ग्राफ आपका बनाए है जी जेड का ऐसा बना है इसका मतलब यह हुआ यहां से ग्राफ स्टडी करके देखो वन रूट लाइं बिट्वीन A and B, एक रूट आपका A और B के बीच में है एंड वन रूट लाइं बिट्वीन B and C, दिएरफोर आपका ऑप्शन है तू एक्जाक्ली तू रियल रूट्स यह आपका ऑप्शन है कि एक और दिखांगा इसी डाप का पॉश्चन थोड़ा इजी लेता हूं चलिए देजी पॉश्चन यह है रूट्स अफ पॉश्चन थोड़िक आपके ऐसी देर किया देखा हूं च 스के कि आट पॉश्चन थोड़िक । प्लस एट इकल तू जिरो लंडा बेलोंग्स तो आर विल बी ठीक है तो आप विल बी ठीक है तो आप विल बी ठीक है अल्वेस रियर प्रूव करने है ठीक है अब देखें मैं इसको अबब प्रॉपर्टी से करूंगा मैं एक पॉलिणामिल बना देता हूं यह इसको फैक्टराइस करें लिएता हूं यह मेरे खाल से हो जाएगा एक्स माइनस थ्री एक्स माइनस यह हो जाएगा और यह भी साथ फैक्टराइस हो जाएगा लेंडा एट एक्स माइनस टू और एक्स माइनस फोर लेंडा आपका इस्तिमाल करता हूं मैंने क्या किया इन नंबर्स को जो भी नंबर्स दिख रहे हैं फिर थ्री आएगा फिर फोर आएगा जो वन टू थी फोर है और लेंडा आपको दिया हुआ है उपर डिफाइंड है अब हम क्या करने वाले हैं सबसे पहले मैं पी वन निकालता हूं पी वन अब पी वन पे यह जीरो हो जाएगा तो वन माइनस टू नेगेटिव वन माइन हीओ यहनिकी पॉजिटिव लेंडा आगे पी वन पे वन ना पर यहें अब पी पी क्म पैज़िव है है फोरी पे आ यह जीरो तो टू माइनस पाजिव नेगेटिव टू पैज़िव हुआ है 3 पर क्या है 3 पर 3 पर आया है 3 माइनस 2 पॉजिटिव 3 माइनस 4 नेगेटिव यहने कि माइनस लेंड़ा आया है और P4 पर क्या है अज ओपा है और P4 पर आया है 0 4-3 4-1 पॉजिटीव ऐसा कुछ है यह सिच्वेशन है ऐसा सिच्वेशन हुए चार पॉजिटिव यहनि कि पी टू पर नेगेटिव है तूपर आप नीचे हो यहनि आपका पी टू पर आप नीचे हो आप नीचे हो डेफिनेटली पॉजिटिव निपी फूर भी आपका एक सेक्सिस के उपर यह एक सेक्सिस है पॉस्तिव मतलब एक सेक्सिस के यह देख वन पे आप क्या हो यहाँ पर दो चीजे है ठीक है न अब लेंडा का लेंडा की बारे में फटा नहीं है तो हम पता लेंडा नेगटिव अब यह तो पता कि एक क्वारिटिक है तो इसके दो ही रूट्स होंगे तो पी एक्स ऑबिस्ली एक क्वारिटिक है और यहां एक चीज है वो गया देखो टू और फॉर के बीच में डेफिनेटली एक रूट है है ना याद करो पी ओफ टू पर नेगेटिव पी ओफ फोर पर पॉजिटिव तो यह प्रोड़क्ट है दियर फोर दियर एक्जिस्ट एट लीस्ट वन रूट इन टू एन फूर टू एन फूर के बीच में वन रूट लाई करेगा ठीक है ना है एज इट इस वाड़ेटिक एट लिस्ट के बाद वो फिर या तो वन होता है तो थ्वी होता है थ्वी तो हो नहीं सकते एज दिस्कॉड्रेटिक तो थील रूट तो हो नहीं सकते दियर फूर वन्रूट लाइ इन तू से फूर एक रूट आपका डेफिनेटली तू से फूर बीच में है अगर एक रूट आपका तू से फूर के बीच में है तो बाई दुसरा रूट कहीं भी होगा होगा तो रियल दूसरा रूट' लुट प्पेर में होते हैं दूसरा रूट बी र्यिल होगा कहा लाई करता ही कह नहीं सकते पर साइन का पता नहीं है आगे बांकी कोई पॉइंट है नहीं लेकिन डेपनेटरी दुशा रूट एक रूट है ना एक रूट तो वन रूट इस रियल और वो लोकेट भी हो गया है एक्जाक पोशिशन नहीं है तू आर फोर के बीच में कहीं है वन रूट इस रियल दियरफोर सेकंड मस्ट अलसो भी रियल क्यों क्यों कि इमेजने रूट्स एक्जिस्टिन पेर देखो सारे कॉंसेट्ट लगे इस पे इमेजनेरी रूट्स एक्जिस्ट इन पेर लो होगी कहानी साथ वियरफोर दो रियल रूट्स होंगे इसके बीच में एक रूट्स तो डेफिनिटली होगा जो कि रियल होगा एक रूट्स रियल है तो दूसरा भी होगा कहीं न कहीं होगा है कि अलोगा में होगा मेज़ने कि इन यूट्ट इफिन वोगा क्यों कि इमैसे रूट्स पेर नहीं में प्रॉपटी ऑड़ नहीं सकता है कुछन प्रॉपटीज ऐर संविट बैस गिए मृट्स गॉट्सृट्स ब्सक्रत्सक्साएश्चन मेना जुला करके प्रॉॉब्ल एक और पिरमको लास्ट फिरी है जब इसको क्लोज कर देते हैं तफ लगता है लेकिन कुशन आते हैं यहां से इफ ए बी सी डी आर पूर रियल नंबर्स इन इंक्रीजिंग ओर्डर ये भी आपको दे दिया चेलें इंक्रीजिंग ओर्डर में है ये चारूं नंबर्स दैन रूट्स ओफ एक्वेशन आर वही ओप्शन है रियल एंड डिस्टिंक्ट एक काम करता है टाइम कम है यह ऑप्शन यही सही भी थे तो हम इसे को एक्वप कर दे थे ठीक है न यही ऑप्शन हमारा सही भी थे बागी जाते नहीं इसको प्रूब भी कर देते तो क्या करना है equation कब देए नहीं equation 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 है मेरे x minus a x minus a x minus c plus 2 x minus b x minus d equal to j solution पर आते हैं आपने क्या क्या point number बना गया x minus a x minus c plus 2 x minus b x minus d यह आपने point number बना गया फिर आपने देखा हैं यह चार नंबर्स हैं इनको आपने number लाइन तर plot कर दिए चार हों मैंने increasing order में दे रखे हैं तो आपने उस हिसाब से plot करना है a b c अब हम क्या करेंगे पहले तो a पर वैलू निकालेंगे यह पर क्या आ रहा है देखो a माइनस a 0 यह खत्म हो गया twice of a माइनस b a माइनस d छोटे से बड़े नंबर को सब्ट्राइब करें तो negative negative मतला positive यह पर तो आप positive हो तो आपका जो p a है वो उपर है कहीं पिर आपने किया a b निकाला जो बी पहे यह बी माइनस ए बचेगा डी माइनस c बचेगा तो b माइनस यह तो positive होगा क्योंकि बड़े से छोटे को minus कर रहे हैं और यह चोटे से बड़े को कर रहे है तो यह negative हो गया यानि कि आपने A पे जो वैलू B पे वैलू निकाली आपने negative value निकाली P of B आप यहाँ पर हो Similarly आपने क्या किया C पे वैलू निकाली यहाँ आपने C पे वैलू निकाली तो पहला term 0 twice of C minus B positive लेकिन C minus D आपका negative हो जाएगा यहां पर भी आप नेगेटिव हा रहे हो यहां पर आप नेगेटिव हो और फाइनली बसता है आपका P of D दी पर जीरो तो D-A पॉजिटिव हो गया तो D बड़ा है ना ओर्डर में दिया हुआ है D- C även positive दोनों positive आपके positive हो गए तो आपको D पर आपको positive value मिली आप देखो यह द्यूर्यक है तो 2 y-0 हो गे इसके कि अब गयो जहां पर sign change करता है तो इसके भीच में हो डेफ़ि gnhtly ओने ही हो देफिनटिल्य हो नहीं हो साइन जहां पर भी साइन चेल्स करता है कम से कम एक रूट तो चाहिए ही चाहिए हो आप पर अब इसका बी और सी में कोई रूट हो नहीं सकता कि ऐसे कुछ बन गया रखते हैं यानि कि एक रूट आपका एल्फा एक रूट आपका बीटा यानि कि वन रूट एल्फा मस्ट लाइ बिट्वीन ए एन बी एक रूट तो ए और बी के बीच में हैं एंड वन रूट बीटा जो है इसको लाइक करना ही पड़ेगा बिट्वीन सी एन बी क्यों कोई पूछे ऐसा क्यों ज्रूर यह क्योंकि साइन चींज हो रहा है आपको मालू मैं दो नंबर के बीच में जब साइन चेंज होता है है तो कम से कम एक रूट तो फटा भी होता है मैंने लिखवाया भी है और पहले जी दो होता है है तो यहाँ पर यह हो गया कि दियर इस नो रूट लेस देन एंड दिन डी और आण डेर इस नो रूट बिट्वेन बी एट इस यह जो प्रोट इस नौ बना कि वो मल्टिक्ट में देब तो यह आपक्या बढ़िया कोशन जाए चलिए आज के लिए यही रुखते हैं इतना ही रुखते हैं उसको